Hello everyone, welcome to my channel Zebly Zaika, swaad ka Tadka. आज हम बनाने वाले हैं Roasted Chicken, तो फटाफट से एक नज़र डाल लेते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स पर। सबसे पहले एक कप दही, एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर, एक टेबलस्पून धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर अकॉर्डिंग टू your test अगर आप तीखा खाते हो, एक टीस्पून गुलकी ज़ीरा पाउडर, पिंच ऑफ हल्दी, एक टेबलस्पून चिकन मसाला पाउडर, एक कप लहसुन अदरक का पेस्ट, एक कप सरसों का तेल, तेल आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं, और नमक अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट। तो चलिए अब मिक्सिंग प्रोसेस शुरू करते हैं। एक बर्तन में चिकन ले लेंगे और सारे मसाले उसमें वन बाय वन ऐड करते जाएं।
और
फिर हम एक स्पून की मदद से चिकन को मिक्स करना स्टार्ट करेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि सारे मसाले चिकन में अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो जाए। और इसके बाद डेढ़ से दो घंटे के लिए हम चिकन को मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। अब हम गैस स्टार्ट करेंगे और एक गर्म कढ़ाई में दो चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। जब तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो हम उसमें चिकन के पीसेस वन बाय वन करके अच्छी तरह से डालेंगे और धीमी आंच पर ढक कर इसे 10 मिनट के लिए पकाएंगे। आप देख सकते हैं चिकन ने पानी रिलीज़ कर दिया है। अब हम इसे पाँच मिनट के लिए और ढककर पकाएंगे और उसके बाद हम इसे भूनना शुरू करेंगे। गैस मीडियम फ्लेम कर दें और इसे लगातार भूनते रहें। आप देख सकते हैं चिकन अच्छी तरह गल गया है। इसे अच्छी तरह चारों तरफ से चला चला कर अच्छी तरह से पकाएं। धीरे धीरे आप देखेंगे चिकन बिल्कुल रेड होता जाएगा, इसके मसाले अच्छी तरह से पक जाएंगे। इट मीन्स चिकन पक गया है। Now roasted chicken is ready to serve. आखिर में आप हरा धनिया कट करके डाल दें बिकॉज हरा धनिया स्मेल्स रियली नाइस। मैंने कुछ हरी पत्तियां यूज़ की हैं Roasted Chicken को गार्निश करने के लिए। यहाँ मैं आपको बिल्कुल जूम करके दिखा रही हूँ। आप देख सकते हैं चिकन कितना जूसी लग रहा है, कितना टेस्टी लग रहा है। आप मेरी ये क्विक एंड इजी रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप Roasted Chicken को गर्मा गर्म कचौरियों के साथ सर्व करें। सो मिलते हैं नए वीडियो में new quick and easy recipe के साथ। Hope you like the video. So keep watching, keep sharing and keep supporting. Thank you very much.